हलो फ्रेंद्स मैं हूँ मैंग चाचा और मैं आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह आप किसी गर्ल का फेस फिनिश कर सकते हैं और मेक अप कर सकते हैं तो सबसे पहले हम उपन करते हैं गल पिच्चर और इसके बाद जाते हैं और इसके बाद गृतिक करने हो kolay किसी के बाद हमें से कि किन आप देख रहे हैं किस तरह से साब के सारे पिंपल्स जो हैं इसमें से रिमूव हो रहे हैं और यसी तरहीच से आप सारे स्किन पे जहां जहां पे भी माक्स हैं वो सारे के सारे रेमूव कर सकते हैं आङ policy set कर सकते हैं जेतने opacity आप चाहते हैं है इसको रिटज करना गाल उतनी opacity से आप उसको रिटज कर सकते हैं अगर आप opacity कम करेंगे तो वह कम retouching पे जाएगा अगर आप opacity बढ़ाएंगे तो वह ज्यादा स्मूथ करेंगा देखिए skin को हमने proper तरीके से retouch कर लिया और इसको जो neck है यानि गर्दन जो है उसको भी हम finish कर रहे है करेंगे हर टूल पर क्लिक करेंगे नेक्स टूल हमारा finishing है जहां पर बहुत light सा हमें finishing चाहिए तो वहाँ पर finishing यूज करते हैं जहां पर pixels हमें original चाहिए और smoothness भी चाहिए तो दोनों को merge करते हुए हम finishing को यूज करेंगे ज्यादा तरह हम finishing को boy skin के ओपर ज्यादा यूज करते हैं जहां पे हलका सा फेस पे थोड़े बाल होते हैं और उसको मिक्स करना होता है skin के साथ तो हम finishing को वहाँ यूज करते हैं फाइनली हम इस पर finish करेंगे नेक्स तूल हमारा यूज करते हैं और lights किस तरह से हमारी effect करते हैं उसी तरीके से हम इसमें बना रहे हैं अध्यान से देखिए अगर आप सेम पैटन पर काम करेंगे तो आप काफी अच्छा result दे सकते हैं और इसके बाद हम finish पर click करेंगे तो next tool हमारा है eye depth जो है इसमें हम eyes के उपर sharpness and depth create करते हैं कि अगर normal हमारी जो picture है उसमें हम eyes पे इतनी sharpness नहीं दे पाते हैं बट इस tool के through हम sharpness दे सकते हैं देखें अब next tool पर आते हैं next option पर यह हमारा lips पर आ गया और इसके बाद हमें जाना है next tool के ओपर जो है हमारा liner liner का मतलब यह कि जो beauty parlor में आजकल lips के ओपर lining बनाते हैं घर में भी लोग lips के ओपर lining बना लेते हैं तो इस तरह से हम खाली इसको rub कर देंगे इस area के ओपर brush को औ और वहां पर lining create कर देगा देहां से देखें किस तरह से line create हो गया और अगर आपको line नहीं चाहिए या कुछ गलत line create हो गया है तो आप उसको undo कर सकते हैं control Z से थोड़ा सा size बड़ा ले लेते हैं इसको देखें देहां से मैंने यह बड़ा कर दिया और इसके ऊपर भी मैं smoothly lip liner हो गया और फिनिश करता हूं next tool है मेरा dwells glow dwells glow जो है वह आपके jewelry के उपर glow देने के काम आता है ध्यान से देखें कि अपने jewelry के उपर रब कर दिया और jewelry के उपर जो softness है वो सब खतम हो जाती है कि इसके बाद फिनिश करेंगे इसके बाद next tool पर हम आएंगे जो है हमारा sparkles sparkles का मतलब यह है कि हमें eyes के उपर color sparkles लगाने हैं तो मैं sparkles पर क्लिक करूँगा और इसको रब कर दूँगा ध्यान से देखें किस तना से काम कर रहा है मैंने रब कर लिया इसको और नेक्स्ट जगा पर मैं जाके रब कर लेता हूं इसको और सब्सक्राइब कर सकते हैं आप color set कर सकते हैं color range से और sparkle gold ले लेता हूं इसको परसंटेज 100 करूँगा ताकि इसकी परसंटेज 100 में glow मैं green sorry golden जो है मैं आपको पूरा प्रापर दिखाब आउँ इसके बाद हम इसको फिनिश करेंगे नेक्स्ट टूल पर जाऊंगा जैसे स्पार्कल मेरा रेड है स्पार्कल रेड को मैं चूज कर सकता हूं इसको फिनिश करेंगे और नेक्स्ट टूल पर आएंगे वह हमारा हेर कहलों के अंदर मेहंदी टाइप का कलर लगा सकते हैं इसका अब चेंज भी कर सकते हैं जैसे आपने कलर लगा लिए कलर लगाने के बाद अगर आप जाते हैं कलर रेंज के उपर तो वो आपका color change भी ही कर सकता है color range और भी tools पर और चाम कर सकते हैх sparkles के उपर किसी भी जगा पर यूज कर सकते finish करें अब hair details को use करेंगे ताकि हम hairs के अंदर detail दिखा सके किस तरह hairs में detail आती है हमारे, देखें आप इस तरह से हमारे hairs में detail आ रही है कर और यह हमारे हेर्स मेने यह राग नगी और इस तरह से हम काम कर सकते है उन फिनिश अब देखे हमने ओर इजेनल पिक्चर और आघी पिक्रेट किया उसमें क्या फरत है थे जङब की फिक्चर को यह उसमें प्राफर साथ sugars करो दिआ फिनिश कर दिया उसमें मेकप लगा दिया तो एक नॉर्मल पिक्चर को आप बिल्कुल डिफरेंट लुक दे सकते हैं और जितना मरजी स्किन पे दाग हों पिंपल्स हो सब को हटा के आप बिल्कुल ब्यूटिफुल फेस बना सकते हैं और इसी तरीके से हम फिनिशिंग करते हैं चाहिए वो ग्रुप हो चाहिए वो पोर्ट्रेट हो चाहिए कपल हो आप इसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं मेकप कर सकते हैं स्टूडियो पोर्टफोलियो के लिए सबसे बेस्ट तूले थैंक यूफर वाचिंग गर्ल रिटच